17 टूबर्ट से सुरू होने वाले T20 विष्टकप के पूरे शडूल कैला मंगलवार को भारतिया समय नुसार साड़े 10 बजे हो का वह आपको ये भी बता दे कि विष्टकप की तारीके तो पहले से ही तै कर दी गई थी लेकिन पूरे शडूल की गोशना नहीं की गई थी वह विष्टकप का आयोजन भारत में होना था लेकिन करोना मामारी के कारण BCCI ने इसे UAE शिफ्ट कर दिया मालूम हो कि ICC पहले ही तै कर चुका है कि कौन सी टीम किस गुरूप में रहे की वह भारत और पाकिस्तान को एक ही गुरूप में रखा गया है शुडिल जारी होते ही पता चल जाएगा कि इन दोनों टीमों की भिड़त कब होनी है मैं आपको बता देगी T20 विष्टकप का आयोजन 17 अक्टूबर से 14 नॉवंबर तक ओमान और UAE में होगा वह 8 देशों की कॉलिफाइंग टूर्नमेंट को 3 सितंबर से खेला जाएगा इसमें स्रिलंका, बांगलेजिस और आइलेंड की टीम भी शामिल है इन में से 4 टीम सूपर बाराग के चरण में कॉलिफाइग करेगी महीं गौर्तलाब है कि इस टूर्नमेंट का आयोजन बारत में होने वाला था लेकिन कुरोना के स्तितिके कानण ICC ने इसे UAE के स्तंतरित कर दिया मगर भारत इस टूर्नमेंट का मेजमान बना रहेंगा महीं आपका बताते कि बारत और पाकिस्तान की टीम गुरूप दो में है इस गुरूप में न्यूजलेंड और अफगानिस्तान की टीमें भी है महीं सूपर बाराग के गुरूप एक में इंग्लेंड ऑस्टेलियर दक्षिन अफ्रिका और वेस्ट इंडियस को रखा गया है हर गुरूप में छे छे टीम होगी गुरूप के अन्य टीमों का फैसला विशुकप के कॉलिफार राउड में नतीजे सित्ते होका